मुझे मेरी बेटी चाहिए।
दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। जहां दोस्तों फारूक कबीर के डायरेक्शन में बनी Vidhut Jamwal की फिल्म Khuda Hafiz टू आज सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। फिल्म को अच्छे रिव्यू मिले हैं, जो भी दर्शक फिल्म को देख रहे हैं फिल्म की तारीफ करते करते नहीं थक रहे हैं। जैसा कि आप सभी जानते होंगे, Vidhut Jamwal बॉलीवुड के बड़े एक्शन हीरो माने जाते हैं। उनके स्टंट देखने के लिए दर्शक बेताब रहते हैं और ठीक वैसा ही कारनामा करके दिखाया है Vidhut Jamwal ने और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बड़ी सुपरहिट होने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Vidhut Jamwal की फिल्म Khuda Hafiz टू के पहले दिन के, यानी कि आज अपने पहले दिन फ्राइडे को फिल्म कितना Box Office collection करने वाली है, फिल्म के बजट के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप Vidhut Jamwal को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते होंगे, Khuda Hafiz टू इसका पहला पार्ट पहले ही बन चुका है और आज इस फिल्म का दूसरा पार्ट रिलीज हुआ है। वैसे दर्शकों में इस फिल्म को लेकर काफी क्रेज बना हुआ था, फैंस इस फिल्म का बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। फिल्म को डायरेक्ट किया है फारूक कबीर ने और फिल्म में हमें Vidhut Jamwal के साथ शिवालिका ओबराय अहम किरदार में नजर आई है। वैसे फिल्म के अगर रिव्यूज की बात करें तो फिल्म को दर्शकों की तरफ से अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और वहीं क्रिटिक्स ने भी फिल्म को अच्छे रिव्यू दिए हैं। फिल्म के अगर बजट की बात करें तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि फिल्म का बजट पैंतीस करोड़ रुपए है। वहीं फिल्म के अगर अपने पहले दिन यानी कि आज कितनी ओपनिंग लेने वाली है उसके बारे में अगर हम बात करें तो फिल्म की जो एडवांस बुकिंग हुई है वो लगभग पैंतालीस लाख रुपए की हुई है अपने फर्स्ट डे के लिए। तो आज पहले दिन Khuda Hafiz टू का जो Box Office collection होने वाला है वो दो से ढाई करोड़ रुपए का होने वाला है और मुझे लगता है कि ये एक अच्छी ओपनिंग होगी, क्योंकि अगर फिल्म को अच्छे रिव्यू मिल रहे हैं तो आने वाला जो सैटरडे है यानी कि कल और परसों संडे को फिल्म अच्छा कलेक्शन करने में कामयाब रहेगी। तो अपने पहले दिन फिल्म दो से ढाई करोड़ रुपए कमाने के बाद एक अच्छी ओपनिंग ले रही है। लेकिन दोस्तों आपको कैसे लगी अगर आपने देख ली है फिल्म और कि क्या अंदाजा है आपका फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट रहेगी या फिर फ्लॉप रहेगी, कमेंट में जरूर बताइएगा। Thank you.